Narendra Modi ने आज गुरु नानक जयंती पर देश को संबोधित करते हुए तीन दो बड़े फैसले लिए हैं। पहला ये कि तीनों कृषि कानून वापस लेने का ऐलान कर दिया है। पीएम मोदी ने कहा कि संसद के शीत सत्र में तीनों कृषि कानून वापस ले लिए जाएंगे। पीएम मोदी ने देश को संबोधित करते हुए कहा कि बीजेपी सरकार ने आने वाले शीत सत्र में तीनों विवादास्पद कृषि कानून वापस ले रही है। कृषि कानून के खिलाफ पिछले कई महीनों से किसान विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। सरकार ने यह बड़ा ऐलान ऐसे वक्त कर दिया जब पंजाब में अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि कृषि कानून वापस लेकर सरकार किसानों का दिल जीतना चाहती है। पंजाब के किसान लगातार कृषि कानून के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करते नजर आ रहे थे। पीएम मोदी के इस ऐलान पर सबसे पहले पंजाब के पूर्व सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह की प्रतिक्रिया आई है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि बहुत अच्छी खबर, हर पंजाबी की मांग मानने और तीन कृषि कानून वापस लेने का फैसला करने के लिए पीएम मोदी का धन्यवाद। उन्होंने लिखा कि मुझे पूरा भरोसा है कि केंद्र सरकार किसानों के विकास के लिए लगातार काम करती रहेगी। और वहीं आज सरकार ने कृषि क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला लिया है। जीरो बजट खेती यानी प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर क्रॉप पैटर्न को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए, MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्शी बनाने के लिए, इन सभी विषयों पर भविष्य को ध्यान में रखते हुए निर्णय लेने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया है। इस कमेटी में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनिधि होंगे, किसान होंगे, कृषि वैज्ञानिक होंगे और कृषि अर्थशास्त्री होंगे। यानी MSP को लेकर अब सरकार ने एक और अहम फैसला लिया है और इस कमेटी का गठन किया गया है। Bureau report, Market Times T V.